कि अधिक अधिक के विडियो स्रीज में आज हम देखने वाले हैं if and elix and else if elix as इसको बहुते हैं तो सबसे पहले यह जानते हैं कि इसकी requirement हमें कब पढ़ते हैं तो जैसे हमने पहले पढ़ा हुआ कब हमें requirement होता है जब हमें कुछ piece of code किसी एक खास condition पर चलाना हों एगर यह condition हो तो यह quote चले तो हम वहां-पर किवान if we use करते हैं अगर हमारा requirement यह हो कि अगर condition true तो यह चले , अगर condition नहीं gef oh तो यह चले वहां पर हम यूज करते इफ एन एल्स तहांसे सुनना अब हमारा कंडिशन क्या है कि अगर कंडिशन यह हो तो यह वाला चले अगर कंडिशन यह हो तो यह वाला चले अगर कंडिशन को तीसरा कंडिशन हो तो यह वाला कोड चले अगर दूसरा कंडिशन हो तो य अलग-अलग कोड़ रन करना है तो उस condition पर हम यूज करते हैं if and elif क्योवल हम if and elif use करते हैं अभी मैं यहां से else part पो डालते हैं मां पर हम क्या यूज करते हैं if and elif वही मैंने यहां पर लिखा हुआ है कि मैंने एक num नाम का variable लिया इसमें एक नंबर कर लिए अब कंडिशन क्या है कि अगर नंबर जो भी नंब में नंबर है मुझे नहीं पता है कौन से अगर नंबर 5 से बड़ा ठीक है अगर नंबर 10 से बड़ा एंद 10 से छोटा है तो यह मैसेज प्रिंट होना चाहिए कि नंबर इस बड़ा एंद 15 से छोटा है तो यह वाला मैसेज प्रिंट होना चाहिए कि नंबर इस बड़ा एंद 20 से छोटा हो तो यह मैसेज प्रिंट हो जाना चाहिए कि नंबर इस बड़ और 25 से छोटा हो तो यह मैसेश प्रिंट हो जाना चाहिए कि number is between 21 and 25 and number प्रिंट हो जाना चाहिए हमारे पास multiple condition आने लगें तो उसके लिए हम क्या लिखेंगे सबसे पहले if लिखेंगे condition लिखेंगे if की body लिखेंगे then हम लिखेंगे यह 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 the power if लिखने लिखी लिखने लिखर टिया से इप में condition यहां पर भी और उसके बाते भी थेंगे यह इस की body लिखेंगे फिर टो अलिखेंगे इंप एकफाल लिखने का बाद aneous caramel teveày टाने नहीं होगा की इंटेघर रहे किने फिर फॉर यृफ पिर पिर इरुप फिर कंडीशन किसट में इसे कोड़ेंट नश्का से पहले यह चलेगा go डाइवर यह व्युक्षर चलेगा यह क्好吃 नेफ़ाइगा अथे बार्ती सग्सार्ट जाएगा उसके बाद ये यह वाला लाईन रिच्छ खराएगा कि नंबर ये कंडीसर को ट्रू कर रहे हैं या निकंडिसन प्रिंट होजा यह चलेगा अगर दियुकर करीनी कंडीसर एक दूट हो अगर नहीं है तो program terminate कर जाएगा अगर यह condition true नहीं होता है ठीक है true नहीं होता है तो if की body में तो जाएगा नहीं उसके बाद यह next condition true चेक करेगा next condition कब check होगा जब पहले वाले condition false होगा ये याद याद रखना है about this case चेक करने का टाइम कब आएगा जब यह वाला condition falls होगा उसके बादसे यह वाली line नहीं चलेगी यह वाले line में यह condition check किया जागा फिर से इस line में condition check किया जागा कि यह true यह false है ठीक है अगर यह true होगा तो इसके नीचे का इसकी body की जो भी coding पहलेबाले aleef- USB जो बोडिस में जो झालावक कोडि ऑगा उसके नीचे का कुछ भी कथ च्छ, बोञ्वाक का Android च्छ भी नहीं यह सब्सक्ति, आहिए Knox के अगर यह सब्सक्र में इसके सब्सक्राइब Nक रण हो ओसक yards 2 यह सेटेसर कंसे सब्सक्राइब पहले यह चेक किया जाएगा अगर यह फॉल्स होता है तभी यह रन होगा नहीं तो सिद्धा इस इस की बाहर मैं लिख देता हूँ को पर देट आहिए इं यह Вाली कंडिसन चेक होई है काई यह कंडिसने अगर यह condition true हो तो इसकी body चलेगी and अगर यह वी condition एगर false हो जाता है तो यह वाले चलेगा तो basically इसमें flow यह कि यह वाला चले उसके लिए जरूरी है कि ऊपर हो फॉल्स हो जहां पे जिस जो condition false होगा उसके बाद ही जो condition true होगा उसके नीचे का code नहीं चलेगा पहला वाला ही अगर condition true हो जाता है इसके नीचे का कुछ चलेगा ही नहीं चेक ही नहीं किया जाएगा ये false होगा तब ही ये चेक किया जाएगा ये false होगा ये false होगा तब ये चेक किया जाएगा पूर जहां रखना है कि चैक कब होता है ठीक है बोडी कैसे रण होती है कैसे कोड इसगूट होता है यह टो अभी हम जैसे माने जिए कि आपने में होगा है मैं ङद देन इस की बाडी मैं यह नंबर हो हो जाएगा सिद्धा नोक पार बाद से इसके पास तो चलिया मिस्कुरण का रहते हैं आइसे 18.py नमबर यह वाला कंदिसन टुफ होगे और यह वाला मैस्ज पिन होगे नमबर इस बितन एलेबेन एन फिटीन अब देखे आप इसको फ्लो चेक भी कर सकतो यहां पर आप क्लिक करो अगर विजुल स्टुडियो कोड में तो यहां से यह ब्रेक पॉइंट मैंने लगा दिया यह रेट हो रेट होगे अब इससे हम क्या करते हैं डिबगिंग करकर देख सकते हैं रन में जाओ डिबगिंग करें डिबगिंगे स्ट्ट कने के बाद यह आप रैंद कर देखो अब हैवे अपको पतार चलेगा कि कैसे कैसे लौ कि ऐसे चल रहा है अब हम याँ रहां पर है ठीक है यावाला लैन चल Two Two of यह वाला कंडिशन चेक किया गया यह वाला कंडिशन चेक किया गया यह वाला कंडिशन चेक किया जागा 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 यह वाला कंडिशन चल रहा यह वाला लाइन चला अब भी देखना इसके बाद कहां पे आ जागा चांट्रोल बाहर का जो भी यह कोट था यह वाला यह वाला जो कॉट था यह दोनों नहीं चला टेकी नहीं किया गया तो धिब आपके पास अव्टूट में यह आ गया number is between 11 जो लास्ट में इसकी बॉडी के बाहर में जो इसके नीचे जो भी खोड होगा मैंने यह बस एक प्रेंट स्टेटमेंट लिखा तो वह वह वाला रण होगा इसकी एक विखके सब्सक्राइब कर大इा थे मस उतवावग आपको समझ में आगया होगा कि यह कैसे चलता है अब देखिए अब कंडिसें एक इसको हम लिखेंगे एल्स में और उसको लिखेंगे प्रिंट एक है कि ये पता है ये रस की बॉडिया है अब जखो ये बहुत की बॉडियर चलने का टाइम कब आएगा जब ये भी कंडिसन फॉल्स हो जो जब ये इसा नहीं कि बीच में को ट्रू हो गया उसके बाद भी ये कि इस और savez इस वह एफ और में भी क्या था इप जब भॉट होता था था तब मुझे रं करना है तो मैं और देते को डाम च्रक करता हूं विल्प में रrail कर लर्ण प्रेस्ट किया देखिए यहां से स्टार्ट हो गया अब दिखिए गया कंट्रोल किस पे किस पे आता है प्रेस्ट किस यह कंड्रोन किस and यह कंडिशन नहीं हो यह कंडिशन गाल में यह कंडिशन हो दिख दा इसके body में नहीं जाएगा अब जाएगा else में कोई condition था नहीं तो सिधा वो क्या करेगा else की body को execute करेगा एंद उसके बाद जो हमारा है last में जैसे else की body execute हुए हमारा output में else body आ चुका है अभी control इस पे जैसे इसके नीचे जाएगा इस वाले को run करेगा एंद हमारा प्रोगाम टर्मिल्ट हो जाएगा एले थे else and after if and elif I think आपको यह समझ में आगे होगा कि if, elif and else को एक साथ कैसे जूच करते हैं okay and sequence सबसे जाए इंपोर्टेंट है इसमें यह वाला statement यह condition कब चेक किया जाएगा यह वाला condition कब चेक किया जाएगा जैब इसके उपर के सारे कंदिशन फॉपर के सारे कंदिशन फॉपर के कोई भी एक कंदिशन टू हो जाता तो सिदा यह कंट्रोल बाहर आ जैसे मैं यहा इसको flow को next next पे ले जाओ इस पर यह इस पर गया इस पर गया यह वाला condition I think true नहीं होगा फिर इस पर गया यह वाला condition true हो गया प्रूव होने के वज़े से इसकी body में गया इसका body print हुआ इसके body में control है भी print नहीं हो ठीक है भी message कुछ भी नहीं है जैसे इसके next वाले पर जागए तब यह प्रिंट हो जागा इसके next पर गया सिदा यह वाला message प्रिंट किया उसके बार से यह भी नहीं चेक करेगा यह व अगर आपको यह समझ में तो इस वीडियो को लाइक करेग और इस प्रेन को सब्सक्राइब करेगा तो इस प्रेन को सब्सक्राइब तो यह वाले पर चाहिए